Hi friends, biology with experiment channel में आपका हार्दिक स्वागत है। हम कर रहे हैं ctet एग्जाम के लिए cdp का मॉक टेस्ट और आज का अपना पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक का सिद्धांत सुव्यवस्थित व्यवहार का सिद्धांत के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है बर्कल का, सी एल हेल का, कोहलर का, मन का। इसका सही आंसर क्या होगा? Option B C L Hale का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चेतन, अर्धचेतन तथा अचेतन अंग किसके अंग हैं? ऑप्शन है चेतना के, मस्तिष्क के, शरीर के, बुद्धि के। तो चेतन, अर्धचेतन और अचेतन किसके अंग हैं? ऑप्शन ए चेतना के। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, निम्नलिखित में से कौन सी पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है? ऑप्शन है दल में रहने की अवस्था, अनुकरण करने की अवस्था, प्रश्न करने की अवस्था, खेलने की अवस्था। इसका सही आंसर क्या होगा? पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं पूछा है तो इसमें ऑप्शन डी होगा, खेलने की अवस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यक्तित्व का पहला प्रकारात्मक वर्गीकरण प्रस्तुत किया, किसने प्रस्तुत किया था? ऑप्शन है अपने मन ने, स्लेडेन ने, हिप्पोक्रेटस ने, केटल ने। इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी हिप्पोक्रेटस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूझ के द्वारा सीखने के सिद्धांत का प्रतिपादन किया। ऑप्शन है थार्नडाइक ने, कोहलर ने, पावलोव ने, वुडवर्थ ने। इसका सही आंसर क्या होगा? सूझ के द्वारा सीखने का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? ऑप्शन बी कोहलर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एक बच्चा 16 को 61 लिखता है तथा 6 और यहाँ पे 9 आएगा, 9 के मध्य अंतर नहीं कर पाता तो यह है। ऑप्शन है अपने दृष्टि दोष, सीखने में असक्षम, मानसिक दोष, मानसिक अक्षय। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी सीखने में असक्षम, क्योंकि ये मानसिक दोष से रिलेटेड नहीं है, ना ही दृष्टि दोष से। दृष्टि दोष में कम दिखाई देता है, तो सीखने में असक्षम। अगर वह सीख, सीखने लग जाएगा या फिर सीख लेगा तो वह अंतर स्पष्ट कर पाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यवहार में होने वाले स्थायी परिवर्तन जो अभ्यास के कारण होते हैं को कहा जाता है। ऑप्शन है सीखना, लिखना, क्रिया करना, कल्पना करना। इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए सीखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घनिष्ठ मित्रता की प्रवृत्ति पाई जाती है। ऑप्शन है अपने शैशवावस्था में, बाल्यावस्था में, किशोरावस्था में, उपयुक्त समय में। तो घनिष्ठ मित्रता की प्रवृत्ति किसमें पाई जाती है? ऑप्शन सी में, किशोरावस्था में। नेक्स्ट है, चिंतन अनिवार्य रूप से है एक ऑप्शन है संज्ञानात्मक गतिविधि, मनोगतिक प्रक्रिया, मनोवैज्ञानिक परिघटना, भावात्मक व्यवहार। तो चिंतन क्या है? अनिवार्य रूप से एक संज्ञानात्मक गतिविधि है। ऑप्शन ए इसमें सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा बाल विकास का सिद्धांत है? ऑप्शन है अपने विकास परिपक्वन तथा अनुभव के बीच अन्योन्य क्रिया की वजह से घटित होता है, अनुभव विकास का एकमात्र निर्धारक है, विकास प्रबलन तथा दंड के द्वारा सुनिश्चित किया जाता है, विकास प्रत्येक बच्चे की गति का सही ढंग से अनुमान लगा सकता है। इसका सही आंसर क्या होगा? Option A. विकास क्या है? बाल विकास का सिद्धांत क्या है? विकास परिपक्वन तथा अनुभव के बीच अन्योन्य क्रिया की वजह से घटित होता है। अगला क्वेश्चन है, जो बुद्धि सिद्धांत में सम्मिलित मानसिक प्रक्रियाओं जैसे पराघटक और बुद्धि द्वारा लाए जा सकने वाले विविध रूपों जैसे सृजनात्मक बुद्धि को शामिल करता है वह है। ऑप्शन है अपने स्टर्नबर्ग का बुद्धिमत्ता का त्रिमत सिद्धांत, बुद्धि का सावेट सिद्धांत, थर्स्टन का प्राथमिक मानसिक योग्यताएं, स्पीयरमैन का जी कारक। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए स्टर्नबर्ग का बुद्धिमत्ता का त्रिमत सिद्धांत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिप्रेरणा चक्र के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही क्रम है? ऑप्शन है अपने सबसे पहले उत्तेजना होगी, फिर प्रबल प्रेरणा, आवश्यकता, उपलब्धि, लक्षणमुखी व्यवहार, उत्तेजना में कमी। नेक्स्ट ऑप्शन है प्रबल प्रेरणा, आवश्यकता, उत्तेजना, लक्षणमुखी व्यवहार, उपलब्धि, उत्तेजना में कमी। नेक्स्ट ऑप्शन है आवश्यकता, लक्षणमुखी व्यवहार, प्रबल प्रेरणा, उत्तेजना, उपलब्धि, उत्तेजन में कमी। और लास्ट ऑप्शन है आवश्यकता, प्रबल प्रेरणा, उत्तेजना, लक्षणमुखी व्यवहार, उपलब्धि, उत्तेजना में कमी। तो अभिप्रेरणा चक्र में सही क्रम कौन सा होगा? अभिप्रेरणा चक्र क्या होता है कि किसी चीज़ को करने की इच्छा, तो उसके लिए सबसे पहले क्या होगी, हम चीज़ की इच्छा कैसे होगी, आवश्यकता, जिस चीज़ की हमें आवश्यकता होगी सबसे पहले हम उसी की तरफ चलेंगे। इसके लिए हम एग्जाम्पल लेंगे गरीबी का, जिसको पैसों की आवश्यकता होती है तभी वो पैसे कमाने की उसकी इच्छा होती है। फिर क्या होती है उसमें प्रबल प्रेरणा कि वो उसे गरीबी दूर करनी ही है। प्रबल प्रेरणा के बाद में क्या आएगा, फिर उत्तेजना होगी, जितनी ज़्यादा प्रबल उत्तेजना होगी उतना ही ज़्यादा वो पैसा कमा सकेगा। फिर लक्ष्यानुमुखी, वह अपने लक्ष्य की तरफ जाएगा, फिर व्यवहार करेगा, फिर वो उपलब्धि प्राप्त करेगा, मतलब बहुत सारे पैसे कमा लेगा। फिर उत्तेजना में कमी होने लगती है, जैसे जैसे वो अमीर हो जाता है उत्तेजना में कमी होने लगती है, और ये खुशी कुछ टाइम के लिए होती है। इसमें हम एग्जाम्पल ले सकते हैं कि गवर्नमेंट जॉब का भी, जैसे या फिर अभी एग्जाम्पल ले लेंगे हम CTET एग्जाम का। CTET एग्जाम का आपकी आवश्यकता क्या है कि आपको टीजीटी के एग्जाम के लिए ctet की आवश्यकता, इसको क्लियर करना आपके लिए मस्ट इंपॉर्टेंट है, तो ये आवश्यकता होगी। फिर प्रबल प्रेरणा होगी क्योंकि आपने बीएड की है, मुझे एग्जाम क्लियर करना है। फिर इसको पास करने के लिए आपके लिए उत्तेजना है, आप अलग अलग वीडियो देखते हो, अलग अलग मॉक टेस्ट लगाते हो। लक्ष्योन्मुखी क्या हो गया आपकी, उसको हर हाल में क्लियर करना, आप इसी के रिलेटेड व्यवहार करेंगे। फिर उपलब्धि क्या होगी, आपकी उपलब्धि ये होगी कि आपने ये एग्ज़ाम क्लियर कर लिया। उत्तेजना में कमी, किसी चीज़ की खुशी हमें छः से नौ दिन तक की होती है, फिर धीरे धीरे उत्तेजना में कमी होने लगती है। आप इस एग्ज़ाम की बातें छोड़ के फिर आगे जो नए फॉर्म निकलेंगे आपके टीजीटी के या फिर नई जॉब वैकेंसी के, उसके लग जाएंगे। इसका ऑप्शन डी सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शब्दों में अक्षरों के क्रम को पढ़ने में कठिनाई का अनुभव करना और अक्सर चाक्षुष स्मृति का ह्रास रिस्क से संबंधित है। ऑप्शन से अपने डिस्कैलकुलिया, डिस्ग्राफिया, डिस्प्राक्सिया, डिसलेक्सिया। तो इसका सही आंसर क्या होगा? डिसलेक्सिया, क्योंकि डिस्कैलकुलिया किससे रिलेटेड है? गणित की समस्या से संबंधित। डिस्ग्राफिया लिखने से संबंधित है और पठन से और कठिनाई, पढ़ने की कठिनाई में अनुभव करना किससे होगा? डिसलेक्सिया से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पियाजे मुख्य रूप से किसके अध्ययन के लिए जाने जाते हैं? ऑप्शन अपने भाषा विकास, यौन विकास, संज्ञानात्मक विकास, सामाजिक विकास। इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, संज्ञानात्मक विकास के रूप के अध्ययन के लिए पियाजे सबसे ज्यादा जाने जाते हैं। नेक्स्ट है, पियाजे की कौन सी अवस्था का संबंध अमूर्त एवं तात्विक चिंतन से है? ऑप्शन है संवेदिगात्मक अवस्था, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। इसका सही आंसर क्या होगा? अमूर्त एवं तात्विक चिंतन की कौन सी अवस्था में होता है? अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था में, जिससे वो अपने मस्तिष्क या चेतना से कल्पना के आधार पर समझने लगता है चीजों को। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा रचनात्मक मूल्यांकन के लिए एक उचित उपकरण नहीं है? ऑप्शन है प्रदत्त कार्य, जिसे हम असाइनमेंट भी कहते हैं, मौखिक प्रश्न, टर्म टेस्ट, क्विज एंड लेख खेल। तो इसका सही आंसर क्या होगा? उपकरण नहीं पूछा है तो इसमें होगा ऑप्शन ए प्रदत्त कार्य या फिर असाइनमेंट। अगला क्वेश्चन है अपना, जब बच्चा फेल होता है तो इसका तात्पर्य है। ऑप्शन है बच्चों ने उत्तरों को सही तरीके से याद नहीं किया है, बच्चों को प्राइवेट ट्यूशन लेनी चाहिए थी, व्यवस्था फेल हुई है, वह बच्चा पढ़ाई के लिए योग्य नहीं है। जब बच्चा फेल होता है तो क्या होता है? पूरी व्यवस्था फेल होती है। ऑप्शन सी इसमें करेक्ट आंसर होगा। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक का सिद्धांत सुव्यवस्थित व्यवहार का सिद्धांत के नाम से जाना जाता है? ये सबसे पहला क्वेश्चन भी यही था। इसका आंसर, सही आंसर क्या होगा? Option B C L Hale का। सुव्यवस्थित व्यवहार का सिद्धांत किसका है? सी एल हेल का। आज का अपना लास्ट क्वेश्चन है, अध्यापक को चाहिए कि सीखने की प्रारंभिक अवस्था में वह बच्चों को अधिक से अधिक सहायता करे एवं अधिक पुनर्बलन प्रदान करे तथा सीखने की अंतिम अवस्था में न्यूनतम सहायता करे। यह कथन किस मनोवैज्ञानिक के सिद्धांत पर आधारित है? ऑप्शन है कोल्विन के, स्किनर के, सी एल हेल के, गिलफर्ड के। इसका सही आंसर क्या होगा? Option C, C L Hale के। फ्रेंड्स, जाने से पहले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।